आज हम टॉकोज बनाएंगे उसके लिए यहां हमने बाउल लिया है हम सबसे पहले इसका डो तैयार करेंगे और डो तैयार करने के लिए हमने यहां हाफ कप आटा लिया है हाफ कप डालेंगे मेदा आफ इसमें सिर्फ आटा या फिर सिर्फ मेदे का भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब यहां हमने 4 टेबिल इस्पून ली है सूजी थोड़ा सा नमक डाल दिंगे और थोड़ी सी हमने यहां अजवाइन लिए इससे टेस्ट अच्छा आएगा अच्छे से मिक्स कर दिंगे अब यहां दो चमज भर के हम ऑईल डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसका मुहिन भी बन रहा है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक टाइड डो तैयार कर लेंगे यहां हमारा टाइड डो बनकर तैयार हो गया है अब हम इसे दस से पंदर अमनेट के लिए इसी तरह रखके छोड़ेंगे जब तक हम इसकी स्टफिंग की तैयारी कर लेंगे हमने यहां दो मीडियम साइड के आलूओं को बॉइल करके मेश कर लिया है यह अच्छे से मेश हो चुके हैं हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया थोड़ी सी कटी हुई यहां हमने प्याज लिए है यहां हमने हाफ टीजपून चिली फ्लेक्स लिए हैं इसे डाल देंगे आप इसकी जगा लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर हरी मिरच भी डाल सकते हैं और यहां हमने बन टीजपून कुटी भी लाल मिर्च इससे कलर भी अच्छा आता और यह थोड़ी तीकी होती है अगर आप कम तीका रखना चाहें तो मिरच की कौंटिटी आप कम कर सकती हैं थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग आदा चमज डालेंगे हम चाट मसाला पाउडर आदा चमज गरा मसाला पाउडर डालेंगे चाट टेविल इस्पून चावल का आटा लिया है हमने यह बाइंडिंग एजिंट का काम करता है इसे हम डालके अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीजों को उपर नीचे मिलाते हु और इसकी एक बॉल्स बनाते जाएंगे बॉल्स को बनाते हुए हमें हतेली से इस तरह से इसे दबा के फ्लेट कर देना है इस तरह से टाकोस बनाने में असानी हो जाती है और बहुत इजिली बन जाते हैं हम सारे इसी तरह से बना के तैयार कर लेंगे यहां हमने सारे गोले फ्लेट करते गोई तयार कर लिए हैं यह आरा आटा भी तयार है थोड़ से पंचोर लगा लिगे हम इसमें अब यह हमारा आटा बिल्कुल पर्फेक्ट तयार हो चुका है हम इसे अब 2 हिसों में डिवाइट कर लिए डिंगे इसके एक बॉल्स बना लिए गे बॉल्स बना के हम इसको अब यहां बेल लिंगे यहां में एक बड़ी सारी रोटी बेल ली है और यहां हमने गलास लिया है क्योंकि हम गलास के शेप में सर्कल शेप में सारे हमने सरकल शेप में काट लिए हैं अब हम एक एक करके निकालते जाएंगे यह आप देख सकते हैं कितने अच्छे से निकल आए हैं अब हम सारे अलग करते जाएंगे अब हम इसकी दुबारा से बॉल्स बनाके इसको यूज में ले लिए प्नार लिएंगे हमने हमारे चमच तिल लिए जो हमारे टॉकोउस के उपर हम लगाएंगे तो यह अच्छे दिखाई देंगे यह हमने हमारे डो पूंकर र१ाइन रखे पांगे इस के से दबाएंगे ताकि हमारे टॉइको अच्छे से फिल भी हो जाएं और ये फ्राय करते लेक्त निकले भी नहीं या आपने देखा बहुत अच्छे से हमारे टॉको बनकर इस तरह से तायार हो गया है हम इसके उपर तिल लगाएंगे इस तरह से और हातों से भी थोड़ा दबा देंगे ताकि ये निकले नहीं इस तरह से हमारे टॉकोस बनकर तयार हो गया है हम बाकी के भी इसी तरह से हमारे टॉकोस बनकर तयार कर लेंगे यहां हमारे सारे टॉकोज बन कर तयार हो गए हैं अब हम इने फ्राइ कर लेंगे हमने आईल को पहले सी गरम पे चड़ा दिया था और आईल गरम हो गया है एक ही करके हमारे टॉकोज डालते जाएंगे गेस की फिलेम को हमने मेडियम जो हाई रख दिया है जो होते जाएंगे उसे हम फिलिप करते जाएंगे अब हम दूसरे साइड से भी इसे फ्राइ होने देंगे दोनों साइड से कलर अच्छा आ गया है हम निकालते जाएंगे और यह मैं आपको चेक कराना चाहूंगी यह बहुत ही क्रिस्पी बनकर तयार हुएं और अंदर से भी बहुत ही अच्छे से कुख हुए हैं टेस्ट में यह बहुत ही अच्छे होते हैं यह आप देख सकते हैं हमारे टेस्टी क्रिस्पी टाकोस बनकर तयार हैं यह अंदर से भी बहुत अच्छे से कुख हुए हो बहुत एक क्रिस्पी करारे बनकर तैयार हुए हैं अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक जरूर करें अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो वन टाइम सब्सक्राइब जरूर करें फैमली और फ्रेंट्स में जरूर शेयर करें कमेंट में जरूर बताएं आपको मेरी टेस्टी क्रंची टाकोस की रेसिपी कैसी लगी